हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल EDF जोन में और आज हम जानेंगे कि EDF पे हम manually new cinematic title कैसे create करते हैं तो कोई भी project software पे create करने पहले हम उस project को create कर चुके होते हैं अपने mind में जैसा कि मुझे title कैसा रखना है, title का font क्या होगा, title का color क्या होगा, उस title का background क्या होगा ये चीज हम लोगों को पहले से मालूम होना चाहिए तो मुझे title किस पे create करना है उस हिसाब से मैंने यहाँ पे clip parts और background इंपोर्ट करा रखे हैं जैसे कि मैंने यह background इंपोर्ट करा रखा है, बाकि आप जिस पे अपना new title क्रियेट करना चाहते हों वह background आप open कर सकते हैं तो चलिए हम start करते हैं title क्रियेट करना, तो सबसे पहले हम background को timeline पे drag and drop करेंगे तो यह रहा हमारा background, अब हम simply यहाँ पे क्या करेंगे, उपर वाले timeline के layer को select करके और right click करके new clip पे जाएंगे और यहाँ पे हमको तीन option आएगा, color bars, color mate and quick titler तो हम क्यों title पे click करेंगे और यहाँ पे हमारा text लिखने का option आजाएगा, तो हम यहाँ पे अपने starting में हम लोग अपने studio का नाम लिखेंगे या फिर आप जिनका design करेंगे, उनका studio का नाम लिखेंगे तो हमारे channel का नाम है edf zone, तो हम यहाँ पे type कर लेंगे edf zone size हम थोड़ा बड़ा कर लेंगे, copy, ctrl c से copy, ctrl v से paste और इसको हम लोग ला लेंगे नीचे और यहाँ पे double click करके, हम लोग edit करके यहाँ लिख लेंगे presents तो यहाँ पे हम लोगों ने text लिख लिख लिया है और हम लोग इसको अरजेस्ट करेंगे अब तो कैसी है, मुझे कुछ थोड़ा simple simple सा लग रहा है, तो मैं इस पे क्या करूँगा कुछ add करूँगा जिससे कि यह अच्छा लगे और मैं यहाँ पे एक line बनाऊंगा, मैंने माइज करके इसको थोड़ा बढ़ा कर लोंगा और मैं इन दोनों के पीज में इसको ऐसे रख दूँगा अब यह है white, हम लोग इसके color में थोड़ा इसका color हम change करेंगे ताकि background से कुछ match करें और यह थोड़ा अच्छा लगे, तो check करेंगे हम यह अच्छा लग रहा है और इसके side से हम लोग थोड़ा अफा add की देंगे यह soft वाला देंगे ताकि अच्छा लग रहा है shadow में देंगे अच्छन लग रहा shadow, inbox देके देखेंगे काइफा लग रहा है inbox देने फिर हम लोग का यह ताइटल है यह थोड़ा 3D टाइप लगेगा आप लोग देख सकते हैं पहले हम लोग काइफा था simple, plain और यह थोड़ा 3D लग रहा है तो हम लोग ऐसे रखेंगे इसको और Ctrl S दबाके save कर लेंगे तो हमारा टाइटल हो गया हम लोग उसका लेंच देंगे 4 seconds आप जितना देना चाहें उस इसको आप ऐसे खीच के लंबा कर सकते हैं करेंगे तो छोटा होगा, right fight करेंगे तो बड़ा होगा, left fight करेंगे तो छोटा होगा तो मैं यहां पर इसको रख लेता हूँ अब यह दोस्तों यह आप देख सकते हैं कि background move कर रहा लेकिन यह इस टील है यह एक जगा पर रुका हुगा है टाइटल ना यह बड़ा हो रहा है ना छोटा हो रहा है ना दाय जा रहा ना बाय जा रहा है तो मैं इसको थोड़ा moment मिलाऊंगा moment मिलाने के लिए मैं इस पर click करूंगा और information पर आके layout पर click करूंगा layout पर click करने के बाद मैं यहां पर alt tick कर दूंगा ताकि मैं कोई भी moment करूं तो वो save होता रहा है यह 4 second का length है तो मैं starting में आ जाऊंगा और starting में इसको मैं थोड़ा थोटा कर दूंगा और यह last जाते जाते इतना बड़ा हो जाए मतलब starting में यह इतना थोटा रहा है और यह last में जाते जाते 4 second इतना बड़ा हो और मैं then okay प्रेस कर दूंगा और यह देखे यह हलके हलके से बड़ा हो रहा है ठीक उससे परकार हम लोग आगे का भी अपना design करेंगे तो चलिए design करते हैं कि अभी यह थोड़ा simple सा लग रहा है तो मैं इसके आगे क्या करूंगा कुछ clips arts डालूंगा एक और layer बनाऊंगा मैं ठीक इफेक्ट में जाके यहां पर यह ब्लैक ब्लैक दिख रहा है तो मैं यह चाराओं की background भी दिखे यह ब्लैक जो है यह हट जाए तो इसके लिए हम लोग जाएंगे effect में effect में जाएंगे keys में कि इसमें blend and addition तो यह देखिए यह पहले हम लोग का अपसे पहले आपका title दिखाए जाए है फिर यह bubbles बन क्या रहा है तो हम लोग क्या करेंगे title को थोड़ा पीछे लाएंगे ताकि जब bubbles बने तब दिखे तो हम लोग ला लेंगे इसको यहां पर कर लेंगे थोड़ा काम यहां पर डिजॉल्व इस लिए ताकि यह ऐसे ऊपर धीरे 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 वीडियो दिखे एक बार में आया यह फे धीरे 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 करके यह शो हो ठीक है दोस्ताँ हम लोग यहां पर दूसरा टाइटल एड करेंगे दूसरा टाइटल एड करने के लिए सिंपल हम लोग इस टाइटल को कॉपी करेंगे पेस्ट करेंगे होग जञेंगे एडिण सेरे मनीच वेडिंग बागी आप जो यहां पे टाइटल देना चाहें वेडिंगे तो वेडिंग का है, रिंग का है, तो रिंग फेरिमनी, बर्दे है, तो बर्दे का लिख सकते हैं, अब अपने साफ से हाँ पर टाइटल एड कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर वेडिंग फेरिमनी लिखूँगा, और ये बीच वाला डंडी कुछ ज्यादा बड़ा हो रहा है तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर लोंगा क्या और दोस्तों ये मैंने पियो पेस्ट की आगर मैं इसको इसोडा मेरेकट करूंगा थो ग्या पीछशह वाला थी अपनेश्वेद जाके तो मैं इसको क्या करूंगा फाइल में जाओओं गांड और याहां पे इसको मैं नौश लग तर दूंगा और देन यहां पे मैं इसको यहां पे डिजॉल करूँगा क्यों यह देखिए यह लाफ्ट में आते आते हैं ये आचानक गया अचाना के अचन लग bearings अचाना क्या पेस्ट करोंगा को है कि कितना देर गएप भे Southern है यहें अपर और कट कर दूल गा ताकि मुझे पता चले हैं इतने देर बाद मुझे टाइटल को अपने रखना कंपी करेंगा यह करूँ गा कि को इस वाले को मैं यहां पर दूँँगा ताकी स्टार्ट यहां पर होना अश्टार्ट हो और यहां पर आके मेरा टाईल शोगा घो अरन कि ded ने successes होगा और पता भी यहीं लगेगा और सबस्स right or देखेंगे ठीक है दोस्तों ठीक ऐसे ही करकर के हम धीरे-धीरे-धीरे-धीरे पुरा laughed design कर लेंगे कि हमें जो जो चाहिए होगा जैसे कि इसके बादहम लोग डालेंगे wedding of दुलादुधन का नाम डालेंगे फिर एस्टार्ट हो जाएगा इसको copy करूँगा and paste करूँगा ठीक है फिर इसको मैं click करूँगा double click से open हो जाएगा फिर double click से मैं option आजाएगा title change करने का और अब मैं यहाँ पर डालूँगा sweet couple sweet couple डालने बाद यहाँ पर मैं groom and bride का नाम लिखूँगा तो groom का नाम मैं Amit लिख लेता हूँ Amit Wets Amrita और इस बार डंडी खुटा के कुछ अलग ट्राइ करेंगे design देने का नाम में हम लोग बीज में दो तीन एक तो तीन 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 स्पेस दे देंगे sweet couple हो गया अब यह थोड़ा simple लग रहा था हम लोग इसके आगे चैड करेंगे इस वाले का एक हम लोग duplicate बना देंगे और यहांस क्लिक करके एक बार में change हो जाएगा तो दोस्तों यह नहीं तरीके से मैंने लिख दिया है तो हम इसको डारेक्ट सेव नहीं कर सकते हैं क्योंकि मैंने copy और paste किया है अगर मैं इसको सेव करूंगा तो पीछे वाला भी अपने अप एडिट हो जाएगा तो मैं इसको भी safe करूंगा और इसको मैं नाम दे दूँगा then ठेक है दोस्तों तो दोस्तों यहां पर बफ नाम आ रहा है और यहां पर footage हम लगाना चाहते हैं क्योंकि दुल्धा दुलंकर यहां पर footage नहीं आ रहा तो यह खाली-खा लग रहा है तो मैं लोग यहां पर दुधा-दुधन weìnगे तो मैं बिन में जाओंगा तो दोस्तो ले आउट ओपन करने के बाद में नीची आ जाऊंगा और यह सॉफ्ट वाले पर क्लिक करके मैं इसको थोड़ा आगे कर दूँगा ताकि यह बैक्ग्राउंड कहीं आप से मैच कर जाए बैक्ग्राउंड में डिजॉल्व हो जाएगे दोस्तों यह मैं फाइट फाइट पर थोड़ा क्रॉप कर दूँगा था कि वहाँ पर जो फाइट फाइट से दिख रहा था वह ना दिखे और यह फुली डिजॉल्व हो जाए उसमें अब भी फाइट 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 फी थोड़ा चॉक ओट टाइप का दिख रहा है तो में किसके और भी अर्जेस्ट करेंगे क्या चंड लग रहा है वह और यह टाइटल को में उपर लेके जाओंगा और पैग्राउंड को नीचे लिख आओंगा फुटेज को इसको थोड़ा मैं बढ़ा करूँगा और इसका एंट्रि में कुछ एफा करूँगा इन में मैं इसको एफाइफेक्ट दूँगा कि यह थोड़ा फाइट हो और यह जूम रहा है और यह दीरे-दीरे सीधा होके फिट हो जाए तो लाफ्ट में सीधा हो जाए और इतने के हो जाए तो यह कुछ आइफा होगा यहाँ पर मैं थोड़ा नीचे कर दूँगा ठीक है और मैं ओक्के कर दूँगा और टाइटल को मैं थोड़ा फाइफा नीचे रखूँगा और यह इस बार इफेक्ट नी मैच किया टाइटल में नीचे किया है तो यह उपर चला गया है और यह नीचे आ गया है तो इसको हम लोग इडिट करेंगे ले आउट पे जाके अब टाइटल हमारा यहां तो यह आप लोग डख लेंगे ओके कर देंगे और इसका ले आउट उठा के इसमें पेस्ट कर देंगे देखते हैं मैच किया या नहीं थोड़ा फाइफा नीचे हो जा रहा है यह टाइटल और यह उपर तो हम वह बहुत का फाइफा और नीचे फूटेज दोस्तो अचानक आ जा रहा है तो हम लोग क्या करेंगे टाइटल का ही ले आउट इसमें डाल देंगे ताकि फूटेज आहिस्ता से आ है ठेक है तो दोस्तों यहां तक हम लोग का टाइटल क्रियेट हो चुका है और आगे अब हम लोगों को बस फ्रेम बनाना है टाइटल का ताकि हम उस पर फैमिली मेंबर्स का नाम एड़ कर सकें तो चलिए बनाते हैं झाल से पाल दोनी होगी पाल चाहँ झाल झाल तो दोस्तों ये टाइटल मेंने क्रिएट कर चुका है, गुरूमसाइट के फादर मदर का, और ये बैक्ग्राउंड खर्टम हो चुका है, तो मैं आप बैक्ग्राउंड को कॉपीपेट कर दूँगा, और ये बैक्ग्राउंड में अचारण जटका आ रहा है, उसके लिए मैं क्या करूँगा अल्ट करके इसको बैकवोड कर दूँगा यह जटका बैबरांड का खत्म हो जाएगा ठिक आफ्टर डाइट हम लोग क्या करेंगे इसके बाद दोस्तों यहां हम बीट में क्लीपार्ट रगाएंगे ताकि जो टाइटल चेंज हो रहा है वो डारेक्ट चेंज ना हो कि थोड़ा लाइटिंग के साथ चेंज हूँ तो उसके लिए मैंने पहले से यहां पर इंपूर्ट करा रखा है अगारा जी लगां वह मुद्ट करेंगे और उसको अगये जरूर्ट औ यह व्हां जैंट नारीट में ऐसने बीखेन के स्क्रीन को दोस्तो कम प्लेइ करके देखेंगे और यह र्फेट्ट है अब हम लोग को आगे इतना मैंअलध करने की ज़रूरत नहीं हम लोग का इतना प्रजेक्ट क्रियेट हो चुका है और हम लोगों आगे ऐसे फ्रेम टाइटल का बढ़ाते जाना है था हम लोग क्या करेंगे इस वाले टाइटल को Ctrl-C से copy करेंगे और paste करेंगे जितना फ्रेम हम लोग कुछ आई होगा उतना फ्रेम हम लोग बना लेंगे तो मैं 10 फ्रेम का बनाता हूँ एक दो तीन चार पांच छै साथ आठ नो दस और background को copy paste करके background भी बढ़ा लेता हूँ मैं लेचे वाला layer select करना पड़ेगा तो यह last का अकाट के अटा देता हूँ तो यहां पर हम ने title copy paste करके बढ़ा दिया है और यह हां पर हम लोग को बस copy and paste करना है यह light जो transition का light है बस हम लोग को यह copy and paste करना है तो copy paste करते हैं हम लोग और जेस्ट करते हैं आधा यहां पर आधा यहां पर ठीक है तो यह करके करके दोफ्त हम सारे title पर यह transition light लगाएंगे तो दोस्तों मैंने एक-एक करके सारे clip arts लगा दिये हैं transition के light के और हम लोग क्या करेंगे title यह हमने copy and paste किया था तो हम लोग एक-एक title खोल के title को एक नया नाम देंगे सारे title को और हम पिछला करेंगे तो आगे का चेंज होगा और आगे का चेंज करेंगे तो पीछे का चेंज होगा क्यूंकि हमने copy and paste किया हुआ है तो हम लोग save s पे जाके इसको चार करतेंगे इसको हम लोग 5 करतेंगे तो आप कोई भी नाम दे सकते हैं जरून यह कि मैं 1234567 दे रहा हूं तो आप भी 34567 दे अगर आप उसमें माता-पिता का नाम लिखें तो माता-पिता दे दें पादर-मदर लिख दें बरदर-सिस्टर का वो फ्रेम है तो बरदर-सिस्टर लिख अंकल अंटी का प्रेम में तो अंकल अंटी लिख सकते हैं इस तुडियो का है तो आप इस टूडियो का नेम लिख के भी सेव कर सकते हैं तो जैसे आपको इजी पढ़े ऐसे नमिरिंग दालना इजी पढ़ता है और जल्दी हम लोग का फास्ट काम हो जाएगा तो आपको तो दोस्तो एक किक करके मैंने सारे टाइटल के फ्रेम का नाम मैंने चेंज कर दिया है नए नाम से सेव कर दिया है ताकि मैं कोई भी टाइटल एडिट करूं तो आगे पीछे का चेंज ना हो जो मैं एडिट करके सेव करूं पर वही सेव हो तो हम लोग अब नाम इडिट कर लेते हैं पिर हम लोग इसका प्ले करके डेमो देखें जी कैसा दिख रहा है यहां पर जी बचा लाफ्ट फ्रेम और यहां पर हमनों डालेंगे अपने इसके डियो का नाम तो दोस्तों यह फॉंट कुछ बैट नहीं रहा है तो मैं फॉंट कुछ चेंज करूंगा ठीक है इसको थोड़ा बड़ा करूंगा तो दोस्तों यहां पर हम लोग का टाइटल तैयार है बनके और हम लोग एक बार इसको प्ले करके डेमो देखते हैं कि यह दिख कैफा रहा है झाल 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 तो दोस्तो टुटोरियल कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और आपने अगर इस वीडियो से कुछ सीखा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप EDS के निव यूजर हैं और ड झाल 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 झाल